Hello friends, welcome back to my channel spiritual love tarot. कैसे हैं आप लोग? I hope खुश होंगे, अपनी लाइफ में एंजॉय कर रहे होंगे, हैप्पी होंगे। डियर हमारी दुआ है कि आप लोग हमेशा खुश रहें, पॉजिटिविटी को अट्रैक्ट करें, आपकी लाइफ में ढेर सारी खुशियां आए। ओके, इसी के साथ आज का टॉपिक जो है थर्ड पार्टी सिचुएशन है। थर्ड पार्टी सिचुएशन में आज हम ये देखने की कोशिश करेंगे कि थर्ड पार्टी जो दाव खेलती रहती है क्या वो सक्सेस की तरफ बढ़ पाएगी। तो चलिए आज का टॉपिक यही है कि थर्ड पार्टी जो चालें चलती रहती है, जो साजिश करती रहती है, क्या इसके दाव जो है सीधे पड़ पाएंगे या उल्टे पड़ने वाले हैं इस थर्ड पार्टी के दाव पेच। जो भी दाव पेच ये थर्ड पार्टी खेलती रहती है, चाहे ये थर्ड पार्टी कोई रोमांटिक पार्टनर हो, चाहे ये थर्ड पार्टी कोई फैमिली मेंबर्स हो, पर हम देखने की कोशिश करेंगे कि क्या इसके दाव पेच जो है, जो ये खेलती रहती है, क्या वो उसमें सक्सेस हासिल करेगी। ठीक है डियर, ये एक जनरल कलेक्टिव timeless reading है, जितना रेजोनेट करे उतना रख लीजिए, बाकी को स्किप कर दीजिए। ओके, चलिए शफलिंग बहुत अच्छे से हो गई है। एक लास्ट टाइम मैं शफलिंग कर रही हूँ, अपने पार्टनर का नेम थ्री टाइम्स अपने जहन में लेके आई है और देखने की कोशिश करते हैं कि आपके पार्टनर अभी थर्ड पार्टी के साथ में किस सिचुएशन में है। ओके, तो चलिए शफलिंग बहुत अच्छे से हुई है। यूनिवर्स डिवाइन बताएं कि क्या निकल के आता है, क्या सिचुएशन चल रही है थर्ड पार्टी और आपके पार्टनर के बीच में। ओके, तो डियर यहाँ पर कुछ कार्ड्स निकल रहे हैं। मैं पहले मैं आपके पार्टनर के लिए कुछ कार्ड्स निकालूंगी और फिर मैं थर्ड पार्टी के लिए। तो यहाँ मैं पार्टनर के लिए कुछ कार्ड्स निकाल रही हूँ, उसके बाद मैं थर्ड पार्टी के लिए कार्ड्स हम निकालेंगे। ओके, तो यहाँ पर आपके पार्टनर को अब जस्टिस करना पड़ेगा। बहुत हो गया, आपके पार्टनर ने गलत चीजें करी है, बहुत हो गया। इन्होंने जहां पर फैमिली क्रिएट करनी थी वो चीज तो इन्होंने ध्यान नहीं दी, पर जहां भी हैं आपके पार्टनर बहुत ज्यादा उलझनों में हैं, बहुत ज्यादा जेल में उलझ गए हैं। कोई तो ऐसे सिचुएशन इनके सामने आ गई है जहां पर इनकी लाइफ जो है बंद सी गई है। हालांकि ऑप्शन बहुत है इनके सामने, लेकिन कोई इन पर नजर रख रहा है। आपके पार्टनर को अब यहाँ पर न्याय करना पड़ेगा। बहुत ही ज्यादा आपके पार्टनर की एनर्जी दिख रही है कि अब इन पर कोई नजर रख रहा है। आपके पार्टनर पर कोई नजर बहुत रख रहा है, किसी महिला की नजर इनके ऊपर है और डियर इनको निकलना पड़ेगा, ये इनकी एनर्जी आ रही है। फैमिली मेंबर्स की तरफ से यहाँ पर प्रेशर दिख रहा है, बहुत जल्द एक्शन यहाँ पर धमाकेदार होने वाला है, सब कुछ खत्म होने वाला है। डेथ की एनर्जी है, बहुत जल्द ऐसी चीजें होने वाली है जिसके चलते आपके पार्टनर जो हैं वो कहीं ना कहीं डिसीजन लेने पर मजबूर हो जाएंगे। बहुत जल्द इनका लाइफ जो है, इनका कैरियर जो है दाव पर लगने वाला है और कहीं ना कहीं इनकी पेनफुल सिचुएशन निकल के आई है, क्योंकि टेन ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी है। चलिए जेमिनाई, लिब्रा, एक्वेरियस मुझे दिखाई दे रहा है, कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसेस की एनर्जी आ रही है, टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉन है और मेजर अरकाना से हमारे पास में जस्टिस आया है। चलिए बात करते हैं थर्ड पार्टी के लिए। थर्ड पार्टी का क्या कार्ड्स निकलता है। थर्ड पार्टी इंतजार कर रही है कुछ बातों को लेकर, कुछ डिसीजन को लेकर। शायद आपके पार्टनर जो हैं उनको लेकर ये थर्ड पार्टी, मुझे ऐसा लग रहा है कि आपके पार्टनर से कुछ इस थर्ड पार्टी का जो प्रॉब्लम चल रहा है बहुत ही ज्यादा चल रहा है। टॉक्सिक बिहेवियर यहाँ पर निकल के आया है। आपके पार्टनर और थर्ड पार्टी का रिलेशनशिप जो है, सबसे बड़ी दुश्मन अभी थर्ड पार्टी मुझे यहाँ पर दिख रही है। पैसों का इशू यहाँ पर बहुत जम के निकला है। हो सकता है ये थर्ड पार्टी अपने आप को क्वीन ऑफ पेंटिकल की तरफ देखने की कोशिश कर रही थी, यहाँ पर क्वीन ऑफ पेंटिकल है और इस थर्ड पार्टी की एक ऐसी एनर्जी मैं देख पा रही हूँ कि ये पैसों को लेकर बहुत ज्यादा कहीं ना कहीं इसकी डिमांड है और पैसों को लेकर इस थर्ड पार्टी का बार-बार एक ही चीज दिख रहा है कि ये आपके पार्टनर की तरफ फाइनेंशियली ज्यादा एफर्ट्स लगा रही है। फाइनेंशियली आपके पार्टनर की तरफ इसके एफर्ट्स बहुत ज्यादा मुझे दिखाई दे रहे हैं और ये आपके पार्टनर की तरफ बहुत ही ज्यादा अट्रैक्ट है, ठीक है। फिजिकली यहाँ पर आपके पार्टनर को इन्वॉल्व किया गया है, फिजिकली आपके पार्टनर को इसने अपने कोई से ऐसी बातों में उलझाया है जिसके चलते आपके पार्टनर थर्ड पार्टी की तरफ फिजिकली बहुत ज्यादा अट्रैक्ट है। थर्ड पार्टी की कुछ नीड है, थर्ड पार्टी के कुछ डिजायर है जो कहीं ना कहीं वो पूरा करना चाहती है, इसीलिए आपके पार्टनर, मुझे अभी ऐसा लग रहा है कि इस थर्ड पार्टी की कोई बात आपके पार्टनर को समझ नहीं आ रही है, थर्ड पार्टी की कोई चीजें आपके पार्टनर को कहीं ना कहीं चुभ रही है जिसके चलते आपके पार्टनर आइसोलेशन में पहुँच गए हैं। ये आइसोलेशन का कार्ड है और डियर ऐसा दिख रहा है कि इनकी स्थिति बहुत ही ज्यादा ऐसी हो चुकी है कि शायद इनको, अ, डिसीजन लेने में बहुत प्रॉब्लम हो रही है। यहाँ देखिए ये बंदा जो है ईश्वरी शक्ति के आगे हाथ जोड़ रहा है और ये थ्री सोर्ड्स जो है ऊपर लटक रही है, एक तलवार नीचे गिर चुकी है। ज-, इसको डर लग रहा है कि ये तीन की तीन तलवारें जो है अब दोबारा इसके ऊपर गिर गई तो शायद ये दोबारा नहीं बच पाएगा। तो ये प्रार्थना कर रहा है इस जगह पर लेटे हुए कि मुझ पर ये तीन तलवार जो है अब ना गिरे। एक तलवार गिरने से इसकी हालत जो है इस तरह की हो गई है कि इसे आइसोलेशन में जाना पड़ गया है। बाहर से कुछ लोग जो है आपके पार्टनर को देख रहे हैं, ये सोच रहे हैं कि ये इंसान जो है इसकी लाइफ में चल क्या रहा है। बहुत सारे लोग इसको जानने को बेकरार हैं। बहुत सारे लोगों की एक ऐसी सोच दिख रही है कि आपके पार्टनर के साथ में कुछ तो ऐसा हो रहा है या कुछ तो ऐसा हुआ है जहाँ पर आपके पार्टनर अपने आप को अकेले बंद कर कर कमरे में बैठ गए हैं। तो ये चीजें यहाँ पर दिख रही है। आपके पार्टनर तो अभी ऐसी हालत में है कि जहाँ पर आ, मुझे दिख रहा है कि बहुत ही ज्यादा दर्द और तकलीफ में है। वहाँ पर मुझे अगर थर्ड पार्टी की मैं ये बात कर रही हूँ कि थर्ड पार्टी का कार्ड्स मैंने निकाले हैं ये सारे, तो यही दिख रहा है कि थर्ड पार्टी आपके पार्टनर की जो हालत है उसको देखकर अपनी स्ट्रेंथ और पावर में आ रही है। हो सकता है कि इस थर्ड पार्टी ने जो आपके पार्टनर की हालत देखी है उससे उसको और शेम मिली है, इसको इसकी स्ट्रेंथ जो है वो बहुत ज्यादा मुझे दिख रही है कि पावरफुल हो गई है। थर्ड पार्टी कोई सेलिब्रेशन करना चाहती है और इस सेलिब्रेशन के लिए आपके पार्टनर को एक बहुत ज्यादा मेहनत करनी पड़ेगी। और ये थर्ड पार्टी ऐसा कुछ सोच रही है कि थर्ड पार्टी जो सेलिब्रेशन चाहती है उसमें आपके पार्टनर जो है इसका साथ दे, लेकिन थर्ड पार्टी जगलिंग वाले जोन में भी मुझे दिखाई दे रही है क्योंकि थर्ड पार्टी का ये जो अभी टाइम चल रहा है जगलिंग वाला, इसलिए है क्योंकि आपके पार्टनर और थर्ड पार्टी का जो ब्रेकअप हुआ है, आपके पार्टनर और थर्ड पार्टी की जो स्थितियाँ हैं उसको देखकर थर्ड पार्टी बहुत उदास है। तो ये तो रहे कार्ड्स थर्ड पार्टी के, ये हैं आपके पार्टनर के, ठीक है। और बात करी जाए बॉटम की एनर्जी की दोनों तरफ से, तो देखिए यहाँ पर चीटिंग, धोखा है ना, ये देखिए आपके पार्टनर भी चैन और सुकून से नहीं है, ना ही थर्ड पार्टी चैन और सुकून से है, क्योंकि थर्ड पार्टी ने जो धोखा दिया है, थर्ड पार्टी ने जो चीटिंग करी है, ऐसा लग रहा है कि उसकी सीक्रेट, अ, फीलिंग्स, उसके सीक्रेट राज जो है अब ओपन होने वाले हैं। जो चोरी ये कर रही थी थर्ड पार्टी, वो पकड़ में आने वाली है। अब आपके पार्टनर जो है रिस्क लेंगे और यहाँ पर इनको रिस्क लेना ही होगा। अगर आपके पार्टनर रिस्क नहीं लेंगे तो इनका लाइफ, इनका जीवन जो है तबाह हो जाएगा। और उन बातों को लेकर आपके पार्टनर बहुत बहुत ज्यादा स्ट्रेस ले रहे हैं, बहुत ज्यादा दर्द में है, बहुत ही ज्यादा तकलीफ में दिखाई दे रहे हैं आपके पार्टनर। आपके पार्टनर को डिसीजन भी लेना है और उस डिसीजन को लेने के लिए आपके पार्टनर की रातों की नींद उड़ी हुई है। आपके पार्टनर को लग रहा है कि अगर वो कोई डिसीजन सही नहीं ले पाते हैं, अगर वो कोई डिसीजन, अ, में रिस्क लेते हैं तो इनकी ज़िंदगी में क्या होगा, क्या इनकी लाइफ होने वाली है, क्या इनका फ्यूचर होने वाला है, वो सारी चीज़ें आपके पार्टनर देख रहे हैं। थर्ड पार्टी की भी नींदें उड़ी हुई है क्योंकि इसको फाइनेंशियली बहुत ज़्यादा लॉस हो रहा है, फाइनेंशियली इसकी लाइफ जो है बहुत ज़्यादा दिक्कतों में मुझे यहाँ पर दिखाई दे रही है। ओके, चलिए मैं कुछ साइन बताना चाहती हूँ। कैप्रिकॉन की एनर्जी बहुत हैवी दिखाई दे रही है। मेजर अरकाना से लियो आया है और लियो की एनर्जी मुझे दिख रही है, स्ट्रेंथ का कार्ड है। तो यहाँ पर सिंह राशि कैप्रिकॉन जो है वो राशि यहाँ पर हैवी हैवी दिखाई दे रहा है। डेथ का कार्ड है और ये बता रहा है कि अब डेथ जो सिचुएशन है, डेथ की सिचुएशन मीन्स हो गया कि सब कुछ तबाह, सब कुछ खत्म होने वाला है। आपके पार्टनर की तरफ से सब कुछ खत्म होने वाला है। थर्ड पार्टी की तरफ से ये रिश्ता और ज्यादा टॉक्सिक हो जाएगा और ज्यादा नेगेटिव हो जाएगा। इस रिश्ते में टॉक्सिक बिहेवियर करती हुई दिख रही है ये थर्ड पार्टी, ठीक है। यहाँ पर थर्ड पार्टी की अगर हम बात करें आपको लेकर, तो थर्ड पार्टी आपकी लाइफ की सबसे बड़ी दुश्मन दिख रही है इस वक्त और आपको लगता है कि इस थर्ड पार्टी के कारण आपका रिलेशनशिप जो है बहुत ज्यादा डगमगाया है, बहुत ज्यादा प्रॉब्लम्स आई है और आपके पार्टनर जो है आपके साथ में कहीं ना कहीं चीट कर कर गए हैं। तो यहाँ पर आपके लिए सबसे बड़ी दुश्मन थर्ड पार्टी है। आपके दुश्मनों की बर्बादी बहुत जल्द होने वाली है क्योंकि यहाँ पर जस्टिस निकला है और ये जस्टिस बता रहा है कि जिन लोगों ने, चाहे वो थर्ड पार्टी हो या आपके पार्टनर हो, यहाँ पर ऐसा दिखाई दे रहा है कि ये थर्ड पार्टी की लाइफ तो हो ही गई है पूरी तरह से नेगेटिव, इसकी जिंदगी में कुछ नकारात्मक ऊर्जाएँ अब ऐसे असर दिखाने वाली है, कुछ नकारात्मक ऊर्जाएँ जो है इस थर्ड पार्टी की लाइफ में ऐसे एंटर होगी कि इसको कहीं ना कहीं बैड सोल वाली, अ, नौबत आने वाली है। यूँ समझ लो कि ये थर्ड पार्टी मुझे लग रहा है आइसोलेशन में जाएगी। इसने आपका हक छीना है, इसने आपकी लाइफ में प्रॉब्लम क्रिएट करी है, इसकी रातों की नींद अपने आप यूनिवर्स जो है, डिवाइन जो है, इससे सजा देने वाला है। बहुत ज्यादा जगलिंग जोन में ये थर्ड पार्टी मुझे दिखाई दे रही है।
बहुत जल्द इसकी बर्बादी शुरू होने वाली है और सबसे बड़ी दुश्मन आपकी ये थर्ड पार्टी है। आप देखिएगा कि इस थर्ड पार्टी ने जितनी हिम्मत दिखाई है, जितना ये कहीं ना कहीं स्ट्रेंथ में आने की कोशिश कर रही थी, अचानक से इसके हालात ऐसे हो जाएँगे कि इसको आइसोलेशन में जाना पड़ सकता है। इसे कहेंगे ईश्वर का करिश्मा, इसे कहेंगे डिवाइन का करिश्मा। और डिवाइन यहाँ पर ये हंड्रेड परसेंट कह रहा है कि ये थर्ड पार्टी कितना भी कुछ क्यों ना कर ले, इसकी ये बैटफुल वाली हालत बहुत जल्द होने वाली है। ये अपनी हिम्मत को हारते हुए दिखेगी, इसकी हिम्मत, इसकी स्ट्रेंथ टूटती हुई मुझे यहाँ पर दिख रही है। भले ये इंतजार कर रही है किसी षड्यंत्र को रचने का, भले ये इंतजार कर रही है, और अब ऐसा दिखाई दे रहा है कि ये थर्ड पार्टी जो है ना अपनी स्ट्रेंथ को इसलिए बढ़ाने की कोशिश कर रही है क्योंकि ये बहुत बड़ा प्लान करना चाहती है। शायद ये आपके पार्टनर के ऊपर बहुत ज्यादा बर्डन देकर, बहुत ज्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटी बताकर कुछ ऐसे सिचुएशन में ले आएगी कि ये डेथ वाला कार्ड जो आपके पार्टनर की तरफ निकला है, ये और ये कार्ड, ये दोनों ही कार्ड बता रहे हैं कि आपके पार्टनर की हालत मरती हुए समान हो जाएगी, क्योंकि ये इंसान को यहाँ पर एक्शन लेना ही पड़ेगा। ये एक्शन का कार्ड है और ये एक्शन का कार्ड बता रहा है कि आपके पार्टनर को यहाँ थर्ड पार्टी से निकलना ही पड़ेगा, एक्शन लेना ही पड़ेगा, वरना ये डेथ इनकी जो है, इसमें डेथ का कार्ड ये बता रहा है कि बहुत जल्द यहाँ पर डेथ का कार्ड यही बोल रहा है कि इनकी सिचुएशन पेनफुल होने वाली है। हो सकता है कि यहाँ पर कोई कोर्ट केस से रिलेटेड कुछ बातें भी निकल सकती है, क्योंकि जस्टिस का मतलब आप समझ सकते हैं कुछ कोर्ट केस वगैरह भी यहाँ पर इन्वॉल्व हो सकता है। अगर आपके पार्टनर यहाँ पर डिसीजन नहीं ले पाते हैं, रिस्क नहीं ले पाते हैं, तो यहाँ पर जो है जस्टिस, न्याय, न्यायकर्ता, जस्टिस का कार्ड क्या कह रहा है, न्यायकर्ता जो न्यायाधीश है उसके पास तक ये जो आपके पार्टनर की लाइफ में जो प्रॉब्लम चल रही है वो वहाँ तक जाएगी, है ना। और आपके पार्टनर की जो एनर्जी है बहुत फायर एनर्जी है, बहुत ज्यादा मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है कि इस इंसान की जिंदगी में आग लगी पड़ी है, इस इंसान की लाइफ में चीटिंग, धोखा, रिस्क सब कुछ कहीं ना कहीं उलझ रहा है। इस इंसान को अभी जरूरत है माइंडसेट को, अपने माइंडसेट को सेट करने की। अगर ये जो इंसान है ऑप्शनों की तलाश में घूमेंगे या फिर ये ज्यादा अगर चीजों को खराब करने की कोशिश करेंगे ना, तो इनके हालात ऐसे होने वाले हैं कि इनको यहाँ पर किसी तरह के लीगल इशू में फंसना पड़ सकता है। कोई लीगल इशू आपके पार्टनर को घेरता हुआ दिख रहा है, क्योंकि ये डेथ का कार्ड है, साथ साथ पेनफुल सिचुएशन है। ये दोनों ही कार्ड बता रहे हैं कि आपके पार्टनर ने गलत डिसीजन जो लिए हैं, गलत रास्ता जो चुना है, वो गलत डिसीजन, वो गलत रास्ता आपके पार्टनर की पूरा फ्यूचर, पूरा लाइफ को बर्बाद कर देगा। साथ साथ इनके इनकी जो स्थिति दिख रही है, जहाँ पर इनको कोर्ट केस हो सकता है या फिर इनके साथ में कोई लीगल इशू हो सकता है, उस लीगल इशू में ये देखिए एट ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी है। एट ऑफ सोर्ड्स क्या बता रहा है? एट ऑफ सोर्ड्स बता रहा है कि आपके पार्टनर को जेल की प्रॉब्लम भी हो सकती है, क्योंकि देखिए जो गलती इन्होंने की है उस गलती से निकलने के लिए, इस थर्ड पार्टी से निकलने के लिए आपके पार्टनर को यहाँ पर सब कुछ खत्म करना होगा और जल्द करना होगा। यहाँ पर मुझे कुछ एनर्जीज ऐसी आ रही है कि आपके पार्टनर को ये जो है ये सिचुएशन से सिक्स डेज या सिक्स वीक के अंदर जल्द से जल्द निकल जाना होगा, नहीं तो इनकी लाइफ में कोई चीटिंग इतनी ज्यादा करने वाला है, कोई धोखा इतना ज्यादा देने वाला है कि ये रिस्क लेने पर मजबूर हो जाएँगे और इनकी लाइफ जो है, इनका फ्यूचर जो है वो दाव पर लग जाएगा, है ना। नुकसान आपके पार्टनर का ही है। अगर ये डिसीजन नहीं लेते हैं, अगर ये एक्शन नहीं लेते हैं, तो यहाँ पर किसी का नुकसान नहीं होने वाला है। थर्ड पार्टी तो मौज मस्ती कर लेगी, थर्ड पार्टी अपनी लाइफ में अपनी अबेंडेंस को, अपनी ग्रोथ को हासिल कर लेगी, लेकिन आपके पार्टनर की ही लाइफ कहीं ना कहीं दाव पर लगने वाली है। मुझे ऐसा दिख रहा है जो आपकी लाइफ में अटक कर बैठी है ये थर्ड पार्टी, है ना, अब उसका मुझे ऐसा लग रहा है जो भी थर्ड पार्टी है वो आपके पार्टनर के घमंड को चकनाचूर कर देगी। आपके पार्टनर को बहुत अच्छा लगा था इस थर्ड पार्टी के साथ में रिलेशनशिप, आपके पार्टनर फिजिकली इस जगह पर बहुत ज्यादा इन्वॉल्व थे और आपके पार्टनर को अब यहाँ पर ये थर्ड पार्टी जो है उनके घमंड को चकनाचूर करती हुई दिख रही है। ऐसा दिखाई दे रहा है अचानक थर्ड पार्टी आपकी चौखट पर आ सकती है, क्योंकि थर्ड पार्टी अब यहाँ पर ऐसा दिख रहा है तमाशा करना चाह रही है। थर्ड पार्टी के माइंड सेट जो है, थर्ड पार्टी की सिचुएशन जो है वो एक ऐसी है कि उसे फाइनेंशियली सब कुछ चाहिए, है ना। तो ये देखिए पैसों को लेकर थर्ड पार्टी के दिमाग में एक षड्यंत्र रच रहा है। थर्ड पार्टी अपने आप को क्वीन ऑफ पेंटिकल की तरह देख रही है, वो सोच रही है कि मुझे सब कुछ हासिल हो जाएगा। थर्ड पार्टी के पास में इतना ज्यादा ओवर माइंड है कि ये आपके पार्टनर को कहीं ना कहीं इस तरह से यूज करेगी कि आपके पार्टनर का एक टाइम ऐसा आएगा शायद इसकी नींदें भी उड़ जाएगी, शायद इसका चैन भी उड़ जाएगा, इसका फैमिली, इसका पूरा फ्यूचर सब कुछ दाव पे लग जाएगा थर्ड पार्टी के कारण। अगर आपके पार्टनर ने थर्ड पार्टी की तरफ ज्यादा अट्रैक्ट हुए या आपके पार्टनर अट्रैक्शन में इस थर्ड पार्टी की तरफ गए हैं तो इनकी जो प्रॉपर्टी है, इनका लाइफ जो है, इनकी जो जिंदगी है वो दाव पर लगी हुई दिख रही है। थर्ड पार्टी सिर्फ और सिर्फ इनके लिए फाइनेंशियली बस एक ये बात सोच के रहती है कि आपके पार्टनर इस थर्ड पार्टी के लिए एक पैसा कमाने की मशीन है और आपके पार्टनर से वो फाइनेंशियली बहुत हेल्प ले रही है। फाइनेंशियली उसको लग रहा है कि आपके पार्टनर जब तक इसके काबू में है, जब तक आपके पार्टनर इसकी डिजायर को पूरा करते हैं, जब तक आपके पार्टनर इसकी जरूरतों को पूरा करते हैं, तब तक ये थर्ड पार्टी जो है आपके पार्टनर के कहीं ना कहीं नाज नखरे उठा रही है। लेकिन यहाँ पर ये दिख रहा है कि अभी थर्ड पार्टी के डिजायर बढ़ चुके हैं, अभी थर्ड पार्टी की जो मांग है वो बढ़ चुकी है। कहीं ना कहीं थर्ड पार्टी आपकी दहलीज पर आकर दस्तक देने की बात सोच रही है और तमाशा यहाँ पर बहुत ज्यादा आने वाला है। अचानक थर्ड पार्टी आपकी चौखट पर आ सकती है, चौखट पर आती हुई दिख रही है ये थर्ड पार्टी। तमाशा करना इसका एक अहम, अ, साजिश लेकर आ रही है ताकि इससे आप और आपका परिवार जो है वो कहीं ना कहीं, अ, टावर मोमेंट में आ जाए। आपका परिवार, आपकी लाइफ जो है उसमें दिक्कतें आ जाए, आपको आपके ऊपर बर्डन देना चाहती है, आपके ऊपर प्रेशर देना चाहती है, आपके पार्टनर के ऊपर प्रेशर देना चाहती है कि आपका पार्टनर जो है दबदबे से दब जाए। तो ये थर्ड पार्टी की बहुत ही गलत एक थिंकिंग है यहाँ पर कि ये तमाशा करके ये आपकी लाइफ में इंटर होकर या आपकी चौखट पर दस्तक देकर ये बहुत कुछ हासिल कर लेगी। लेकिन अब मुझे दिखाई दे रहा है अब जब थर्ड पार्टी के दाव उल्टे पड़ने लगे हैं। क्यों? क्योंकि थर्ड पार्टी के दाव क्यों उल्टे पड़ रहे हैं? क्योंकि जिस सिचुएशन में आपके पार्टनर इस थर्ड पार्टी के साथ में अटैच थे, शायद अब आपके पार्टनर को वो सिचुएशन पसंद नहीं आ रही है। आपके पार्टनर को ये समझ आ गया है कि थर्ड पार्टी दाव पेच खेलती है और इस थर्ड पार्टी के जो दाव पेच हैं वो उल्टे पड़ने लगे हैं और उल्टे पड़ने वाले हैं, है ना। ज-, लेकिन जब ये थर्ड पार्टी जो साजिशें रच रही है, जब ये थर्ड पार्टी जो दाव पेच चल रही है, है ना, आपके पार्टनर से टेढ़ा चलने की कोशिश कर रही थी, तो क्या हुआ, आपके पार्टनर ने इस थर्ड पार्टी से रिलेशन को तोड़ दिया। टॉक्सिक रिलेशनशिप हो गया इन दोनों के बीच में, एक डेविल वाली एनर्जी आ गई, आपके पार्टनर थर्ड पार्टी से दूर हो गए, थर्ड पार्टी ने आपके पार्टनर को बहुत मिसयूज किया है। लेकिन अब यहाँ पर दिख रहा है कि इसके दाव पे जो उल्टे पड़ रहे हैं उससे क्या कर रही है ये थर्ड पार्टी, गिरगिट की तरह रंग बदल रही है। आपके पार्टनर को बार बार ये ऐसा दिखाने की कोशिश कर रही है कि ये आपके पार्टनर से बहुत प्यार करती है, आपके पार्टनर को कहीं ना कहीं केयर करती है, लेकिन उस केयर के पीछे, उस चीज के पीछे जो मेन मकसद जो है इस थर्ड पार्टी का, आपके पार्टनर की फाइनेंशियली ग्रोथ को हासिल करना है, आपके पार्टनर की आपके पार्टनर की जो, अ, प्रॉपर्टी है, आपके पार्टनर का जो बिजनेस है, आपके पार्टनर से जो नेम फेम है वो हासिल करना इस थर्ड पार्टी की एक नियत यहाँ पर दिख रही है। अगर आपके पार्टनर जो है इस थर्ड पार्टी के डिजायर पूरे नहीं करते हैं, अगर आपके पार्टनर जो है थर्ड पार्टी को कहीं ना कहीं अलग करते हैं, तो क्या होगा कि ये थर्ड पार्टी जो है वो आपके पार्टनर पर एक प्रेशर डाल रही है, आपके पार्टनर को दबदबा बनाकर रखना चाहती है। इसीलिए ये क्या कर रही है, जब इसको समझ आ गया कि आपके पार्टनर पे ऊपर इसका कोई असर नहीं चल रहा है, कुछ नहीं चल रहा है, तो ये गिरगिट की तरह रंग बदल रही है। गिरगिट कैसे रंग बदलता है, वैसे ही ये थर्ड पार्टी गिरगिट की तरह रंग बदल रही है। पार्टनर के दिल में जगह बनाने की कोशिश कर रही है। इसको पता है कि पार्टनर के दिल तक कैसे पहुंचा जाता है, इसको पता है कि पार्टनर के दिल तक पहुंचने का रास्ता क्या है। थर्ड पार्टी मुझे यहाँ पर बहुत घटिया किस्म की दिखाई दे रही है। ये थर्ड पार्टी जो है इसकी जिंदगी में कुछ और लोग भी इन्वॉल्व हैं।
जहाँ पर इस थर्ड पार्टी ने आपके पार्टनर को कंपेयर किया है उस और लोगों के बीच में। हो सकता है कि आपके पार्टनर के अंदर वो बात नहीं है जो थर्ड पार्टी को दूसरों में नजर आ रही है। थर्ड पार्टी अब आपके पार्टनर से यहाँ पर कुछ चीजों को लेकर झगड़ा भी कर रही है, कुछ चीजों को लेकर थर्ड पार्टी ने बहुत कमेंट्स कर दिए हैं जिसकी वजह से पार्टनर आइसोलेशन में पहुँच गए हैं। और ऐसा दिख रहा है कि देखिए यह वीडियो जो है ना थर्ड पार्टी और पार्टनर की पोल खोल दे रहा है। आप देख लीजिए कि ये वीडियो से आपको थर्ड पार्टी के सीक्रेट पता चल रहे हैं और साथ-साथ आपके पार्टनर के भी सीक्रेट्स खुल रहे हैं। मतलब कि ये वीडियो जो है थर्ड पार्टी और पार्टनर की पोल खोल रहा है डियर, ठीक है। और दुनिया के सामने आएगा सच। देखिए सच कभी नहीं छुपता है, सच सबके सामने आता है, एक ना एक दिन आएगा ही आएगा। अगर आपके पार्टनर ने जो थर्ड पार्टी के साथ में रिलेशनशिप रखा है, जो थर्ड पार्टी के साथ में उनका नाजायज रिश्ता है, वो कहीं ना कहीं उभर के आ रहा है। और ये एक अभिशाप होगा आपके पार्टनर के लिए कि इस सिचुएशन में आपके पार्टनर का सब कुछ तबाह होने वाला है। आपके पार्टनर चाहे कितना भी सिचुएशन को हैंडल क्यों ना कर ले, लाइफ उनकी, चाहे वो थर्ड पार्टी के रिलेशन में जाए, चाहे वो अपनी गलती को एक्सेप्ट करे, पर इनकी सिचुएशन ऐसी है डेथ के समान है। यहाँ पर इनको बहुत ही जल्द एक ऐसी मुसीबत का सामना करना पड़ सकता है जहाँ पर पेनफुल सिचुएशन आने वाली है। और ये लिखा हुआ है कि इनको रिस्क लेना ही पड़ेगा, इनकी जिंदगी दांव पर लग चुकी है। जो धोखा, जो चीटिंग इन्होंने आपके साथ में की है, यूनिवर्स डिवाइन जो है वो नाराज हुए हैं यहाँ पर, और ये जस्टिस होके रहेगा। और ये डेथ का कार्ड ये बता रहा है या तो आपके पार्टनर की लाइफ जो है वो डेथ की तरफ जो है कहीं ना कहीं कुछ प्रॉब्लम्स हो रही है, इनको सारी सिचुएशन को खत्म करना पड़ेगा। डेथ का कार्ड ये भी बताता है कि एक न्यू बिगनिंग करनी पड़ेगी, कुछ चीजें खत्म होगी तभी तो नया शुरू होगा। अगर ये खत्म ही नहीं करेंगे, ये एक्शन ही नहीं लेंगे, उस सिचुएशन से निकलना ही नहीं चाहेंगे, तो ये दर्द भरी सिचुएशन में ही पड़े रहेंगे। जिंदगी भर इनकी लाइफ जो है उसी तरह से गुजरेगी। जिंदगी भर इनका एक्शन लेना बहुत जरूरी है। अगर ये एक्शन नहीं लेते हैं तो इनकी लाइफ दांव पर लग सकती है। दुनिया के सामने आएगा इनका काला सच। दुनिया जो है देखिए सबसे छुप सकता है, पर दुनिया समाज से है ना चीजें नहीं छुपाई जा सकती है। आपके पार्टनर को बहुत ज्यादा चीजों का सामना करना पड़ सकता है। कोई इनको बहुत जबरदस्त धोखा देने की प्लानिंग कर रहा है। आपके पार्टनर ने अभी भी ये नहीं समझा है कि उनकी जिंदगी में क्या से क्या हो गया है, लेकिन जब चीटिंग होगा, जब धोखा होगा, जब तमाशा बनेगा ना दुनिया के सामने, तब इस इंसान को अपनी इज्जत प्यारी होगी, तब इस इंसान को अपनी वैल्यू प्यारी होगी, तब इसे लगेगा ये डेविल वाली एनर्जी में आ जाएगा। क्यों? क्योंकि थर्ड पार्टी इसको डेविल ही नजर आएगी। क्योंकि अभी जो सिचुएशन है ना, इसको समझ नहीं आ रहा है। कहीं ना कहीं आपके पार्टनर अब थर्ड पार्टी के हंगामों से परेशान होने वाले हैं। जैसे कि थर्ड पार्टी जो है इनको कोई अगर अभी भी वक्त है आपके पार्टनर के लिए, क्योंकि ये देखिए कार्ड डेथ का कार्ड है और painful situation ten of swords है और यहाँ पर एट ऑफ सोर्ड्स है। ये कार्ड ये बता रहे हैं कि आपके पार्टनर को जल्द से जल्द एक्शन ले लेना चाहिए। पार्टनर को ये जो थर्ड पार्टी है, थर्ड पार्टी बहुत जोरदार हंगामा मचाने वाली है और इन हंगामों से परेशान होने वाले हैं आपके पार्टनर। शायद आपने अपनी लाइफ में वो मंजर इस इंसान को नहीं दिखाया होगा जो थर्ड पार्टी दिखाने वाली है, या देखेंगे आपके पार्टनर आपके, आपके व्यवहार में और थर्ड पार्टी के व्यवहार में जमीन आसमान का फर्क है। कुछ रिश्ते ऐसे होते हैं जो दिखावे पर टिके होते हैं, कुछ रिश्ते ऐसे होते हैं जो दिल से निभाए जाते हैं। आपका रिश्ता जो है आपके पार्टनर के साथ में आपका सोल कनेक्शन है। आपके पार्टनर ने जो आपके साथ में किया वो उनके लिए एक बहुत बड़ा सबक होगा, क्योंकि यहाँ पर चीटिंग करने का, धोखा देने का इनको एक दर्दनाक सबक सीखना पड़ेगा। एक दर्दनाक सबक इनकी लाइफ में आता हुआ दिख रहा है। शायद अभी भी वक्त है आपके पार्टनर को एक्शन ले लेना चाहिए। इनकी जिंदगी दांव पर लग गई है और ये दिख रहा है कि इनका रिलेशनशिप थर्ड पार्टी के साथ में डेविल वाली सिचुएशन में दिख रहा है। बहुत ही टॉक्सिक बिहेवियर थर्ड पार्टी दिखाने वाली है, अपनी पूरी स्ट्रेंथ और पावर लगाने वाली है। शायद थर्ड पार्टी के कुछ चमचे हैं, थर्ड पार्टी के कुछ राजदार है। देखिए यहाँ पर कुछ थर्ड पार्टी के फ्रेंड सर्कल है जो कहीं ना कहीं मिलकर एंजॉय कर रहे हैं आपके पार्टनर के पैसों पर। और यहाँ पर ये दिख रहा है कि ये थर्ड पार्टी जो है आपके पार्टनर की जिंदगी में एक दबदबा बनाकर रहना चाहती है, एक ऐसी सिचुएशन को लाना चाहती है जहां पर शायद आपके पार्टनर अभी बहुत ज्यादा उलझना नहीं चाहते हैं। आपके पार्टनर को ये बात समझ आ गई है कि ये थर्ड पार्टी जो डिमांड कर रही है, थर्ड पार्टी जो उलझा रही है, उसमें आपके पार्टनर की वापसी नहीं है। आपके पार्टनर जो है अपना सब कुछ गवा बैठेंगे। तो यहाँ पर आपके पार्टनर हंगामों से परेशान दिख रहे हैं, वहां नहीं जी पा रहे हैं, ना ही रह पा रहे हैं। थर्ड पार्टी के कारण बहुत दर्द में है और थर्ड पार्टी इनका जीना मुश्किल कर रही है। इसलिए थर्ड पार्टी ने आपकी चौखट पर आना सही समझा, क्योंकि उसको तमाशा तो करना ही है। थर्ड पार्टी चीटिंग करने वाली है, एक धोखा आपके पार्टनर के साथ कर सकती है। जैसे कहते हैं ना, पीठ में खंजर घोंपना, ये थर्ड पार्टी की फितरत है और ये आपके पार्टनर देख नहीं पाए। आपके पार्टनर इस प्यार में अंधे हो गए। आपके पार्टनर जो है फिजिकली इतना ज्यादा इन्वॉल्व हो गए कि उनको इस थर्ड पार्टी का जो असली रूप है, जो गिरगिट की तरह रंग बदल रही है ये थर्ड पार्टी, वो आपके पार्टनर नहीं देख पा रहे हैं। आपके पार्टनर ने ये सच्चाई देखने से मुंह फेर लिया। कहते हैं ना, दिखावे के पीछे भागना नहीं चाहिए। इंसान।
दिखावे से डरता है, लेकिन यहाँ पर थर्ड पार्टी के दिखावे में आपके पार्टनर अपना स्वाभिमान भूल गए, अपना मान सम्मान भूल गए, अपनी रेपुटेशन भूल गए, अपनी सारी चीजों को आपके पार्टनर ने भुला दिया सिर्फ और सिर्फ इस थर्ड पार्टी के दिखावे में, इस थर्ड पार्टी के बहकावे में आपके पार्टनर गलत रास्तों पर चल पड़े। यहाँ पर अब आपके पार्टनर जो है प्यार की तलाश में निकले तो थे थर्ड पार्टी की तरफ, लेकिन जो थर्ड पार्टी ने उनके साथ में चीटिंग करना शुरू कर दिया है, जो थर्ड पार्टी उनके ऊपर बर्डन दे रही है, यहाँ पर आपके पार्टनर को थर्ड पार्टी का प्यार जो है वो तो समझ में आ रहा है, लेकिन साथ साथ आपके पार्टनर ये भी जान रहे हैं कि ये थर्ड पार्टी जो है उनके लाइफ का, उनके जीवन का एक ऐसा फांसी का फंदा बनने वाली है जहाँ पर आपके पार्टनर को इस सिचुएशन से जाने से कोई नहीं रोकेगा। अगर अभी भी आपके पार्टनर इस थर्ड पार्टी रिलेशन से अपने आप को नहीं निकालते हैं या नहीं निकलने की कोशिश करते हैं तो इनका लाइफ बहुत पेनफुल सिचुएशन से गुजरता हुआ दिख रहा है। यहाँ पर जस्टिस इनको करना पड़ेगा, न्याय इनको करना पड़ेगा। आपके साथ में जो इन्होंने किया है, आपको छोड़कर गए, आपको रोता हुआ छोड़ गए, आपकी हर बात के लिए इन्होंने आप पर ब्लेम किया है। आप इनकी लाइफ में बहुत मायने रखते थे, लेकिन इस इंसान ने आपकी वैल्यू को कभी नहीं समझा, आपको हमेशा गलत ही ठहराया है। आज यूनिवर्स जो है, आज डिवाइन जो है, जो ईश्वरीय शक्ति है, वो न्याय कर रही है। देखिए, न्याय बराबर होता है और किसी के कर्मा में कोई नहीं आ सकता है। कर्म जो है घूम फिर कर आते ही है। और जहाँ पर दिख रहा है कि ये जो थर्ड पार्टी है, चाहे वो फैमिली हो या फिर कोई रोमांटिक पार्टनर हो, इसका अंत निश्चित है। इसका अंत तो निश्चित है। दर्दनाक सिचुएशन होने वाली है आपके पार्टनर की भी और यहाँ पर थर्ड पार्टी की। जिसका जो कर्मा है वो उसे भुगतना ही पड़ेगा। कोई आपके पार्टनर पर बहुत बुरी नजर रख रहा है, जैसे कोई षड्यंत्र रचना चाहता है, दोबारा आपके पार्टनर को चंगुल में फंसाता हुआ कोई दिख रहा है, लेकिन आपके पार्टनर की जिंदगी यहाँ पर रिस्क में दिख रही है। अगर आपके पार्टनर ये थर्ड पार्टी सिचुएशन से अपने आप को बाहर नहीं निकालते हैं तो आपके पार्टनर यहाँ पर अपनी जान का रिस्क लेते हुए दिख रहे हैं। इनको अभी भी वक्त है, समझना होगा चीजों को कि कौन सी चीज इनकी लाइफ के लिए नेगेटिव है, कौन सी चीज इनकी लाइफ के लिए, फ्यूचर के लिए अच्छी है। क्योंकि यहाँ पर देखिए ऊपर वाला भी तब तक साइन देता है, तब तक साथ देता है जब आप चीजों को समझने की कोशिश करते हो, जब आप अपना ओवर दिमाग लगाने लगते हो, ओवर थिंकिंग करने लगते हो, तो कहीं ना कहीं हमारा बुरा समय शुरू हो जाता है। और बुरा समय कहता है कि मैंने तुझे निकालने की बहुत कोशिश करी है, बहुत ज्यादा बचाने की कोशिश करी है, पर तुम चाहते ही नहीं हो कि जिंदगी जो है सुधर जाए। तो यहाँ पर आपके पार्टनर को यही कहा जा रहा है डिवाइन की तरफ से, यूनिवर्स की तरफ से कि कोई आपको धोखा दे सकता है, जबरदस्त तरीके से कोई प्लानिंग कर रहा है, साथ के साथ तलवारें जो है आपके पार्टनर की लाइफ में इंतजार कर रही है कि वो किसी तरह से इंसान जो है आपके पार्टनर को हर्ट कर सके। आपके पार्टनर के पीठ के पीछे कोई वार करना चाहता है, कोई ऐसा खंजर उनकी पीठ में घुसेड़ना चाहता है जिससे आपके पार्टनर की लाइफ जो है, उनका फ्यूचर जो है वो खतरे में आ सकता है। आपके पार्टनर को ये बात पता है, आपके पार्टनर को ये बात का एहसास है कि आगे बढ़ना रिस्क है, फिर भी आपके पार्टनर बेवकूफियों पे बेवकूफियां कर रहे हैं। कुछ गलतियां ये करेंगे, लेकिन यहाँ पर ना जात यानी आपके पार्टनर जो जाति कर रहे हैं या थर्ड पार्टी कोई जाति कर रही है, यहाँ ईश्वरीय शक्ति जो है सबसे ऊपर होती है, ईश्वरीय शक्ति और डिवाइन की शक्ति। ये ईश्वरीय शक्ति अपना जस्टिस यहाँ पर करके रहेगी। हंड्रेड परसेंट जस्टिस होगा। आपके पार्टनर के लाइफ में कोई लीगल इशू जरूर खड़ा होने वाला है, ये लिख के रख लीजिए। आपके पार्टनर के लाइफ में लीगल इशू आने वाला है अगर ये चीजों को हैंडल नहीं करेंगे, अगर ये इस थर्ड पार्टी सिचुएशन से बाहर नहीं निकलेंगे, इस बंधन से बाहर नहीं निकलेंगे, तो आपके पार्टनर को बहुत बुरी सिचुएशन का सामना करना पड़ सकता है। यहाँ पर आप सिर्फ अपने पार्टनर के लिए प्रेयर कर सकते हैं, आप सिर्फ अपने पार्टनर को कहीं ना कहीं उनके लिए हीलिंग करवा सकते हैं, हीलिंग प्रोसेस कर सकते हैं, क्योंकि हम किसी के कर्मा के बीच में नहीं आ सकते हैं। आपके पार्टनर ने जो बोया है वो काटना ही पड़ेगा। हाँ, ये है कि आपके पार्टनर यहाँ पर अपनी चीजों को जो गलत हो चुकी है उन चीजों को सही कर सकते हैं। वक्त रहते अगर चीजों को सही कर लिया जाए तो जिंदगी जो है वो कहीं ना कहीं सुधर जाती है। लेकिन उस दलदल में आपके पार्टनर के बढ़ते कदम, देखिए यहाँ पर आपके partner going with the flow जाने की कोशिश कर रहे हैं, रिस्क लेने की कोशिश कर रहे हैं, तो ये रिस्क आपके पार्टनर पे भारी पड़ने वाली है, क्योंकि कोई लगातार महिला जो है आपके पार्टनर की जिंदगी पर नजर रख रही है, आपके पार्टनर के आने जाने पर नजर रख रही है। उस महिला की पूरी नजर आपके पार्टनर के ऊपर है, क्योंकि जब उसे मौका मिलेगा वो वार करेगी ही करेगी। यहाँ पर एक महिला की एनर्जी आई है जो आपके पार्टनर को बहुत ही पेनफुल सिचुएशन में देखना चाहती है। उसे अपने मतलब, उसे अपनी डिजायर से मतलब है। आपके पार्टनर की लाइफ, आपके पार्टनर के तकलीफों से उसे कोई लेना देना नहीं है। दिखावा करने में थर्ड पार्टी बहुत माहिर है और आपके पार्टनर जो हैं अपनी आंखों पे पट्टी बांध कर बैठे हुए हैं। सच और झूठ को देखना उनसे बन नहीं रहा है। आपके पार्टनर जो हैं इस थर्ड पार्टी के बंधन में उलझे हुए हैं। आपके पार्टनर इस थर्ड पार्टी से कहीं ना कहीं मूव ऑन होना बहुत जरूरी है। यहाँ पर यही है कि खत्म करना होगा आपके पार्टनर को, चीजों को सही करना होगा, क्योंकि झूठा प्यार जो है, झूठा रिश्ता जो है वो यहाँ पर थर्ड पार्टी और पार्टनर के बीच में एक बड़ी दीवार बन रहा है और न्यायाधीश, न्यायकर्ता ऊपर वाला जो है वो यहाँ पर जस्टिस करवा के रहेगा। चाहे आपका पार्टनर कितना भी धोखा क्यों ना दे दे आपको, जस्टिस यहाँ पर ये कह रहा है कि वो जस्टिस होके रहेगा। थर्ड पार्टी का और पार्टनर का काला सच दुनिया समाज के सामने बहुत बुरी तरह से आएगा। शायद आपके पार्टनर की लाइफ जो है उसमें आपके पार्टनर को मुंह छुपाने के लिए भी कहीं कोई जगह नहीं मिलने वाली है। ऐसी सिचुएशन आपके पार्टनर की आने वाली है, बहुत ही दर्द से आपके पार्टनर को गुजरना पड़ेगा। थर्ड पार्टी के काले कारनामे जब आपके पार्टनर के सामने आएंगे कि ये थर्ड पार्टी जो है एक बहुत बड़ी चीटर है, ये सिर्फ अपने डिजायर को लेकर आपके पार्टनर के पीछे इतना लगी रहती है, इसकी सिर्फ सोच जो है पैसों पर जाकर टिक रही है। ये थर्ड पार्टी अभी आपके पार्टनर को लेकर बहुत ज्यादा अपनी स्ट्रेंथ में जब आने की कोशिश कर रही है, पावर में आने की कोशिश कर रही है, ताकि आपके पार्टनर को ये मजबूर कर सके। आपके पार्टनर को ये मजबूर करने की चाहत रख रही है थर्ड पार्टी, है ना। तो थर्ड पार्टी के इरादे तो बहुत ही ज्यादा खतरनाक दिख रहे हैं आपके पार्टनर के लिए। अभी भी वक्त है आपके पार्टनर को यहाँ पर बाहर और बाहरी लोगों पर विश्वास नहीं करना है, क्योंकि आपके पार्टनर कान के कच्चे हैं, बहुत ज्यादा दिखावे में जीते हैं, बहुत ज्यादा दूसरों की बातों में रहते हैं। थोड़ी सी झूठी बातों में जो इंसान खुश हो जाए, सच्चाई को सुनने की ताकत होनी चाहिए इंसान के अंदर। वो इंसान होता है जो सच का सामना कर सके, वो इंसान नहीं होता जो सच को सुनकर अपने आप में आपे से बाहर हो जाए, वो इंसान कभी नहीं होता। वो इंसान है जो सच का सामना करे और सच्चाई को सुनकर अपने आप में परिवर्तन करे। वो चीज आपके पार्टनर के अंदर कमी दिख रही है। आपके पार्टनर को अभी अपने ऊपर काम करने की जरूरत है, अपनी एनर्जीज पे काम करने की जरूरत है, क्योंकि आपके पार्टनर की एनर्जीज इस बात को बता रही है कि आपके पार्टनर की लाइफ में कोई चीटर बहुत बड़ा धोखा दे सकता है। शायद इनको सतर्क रहने की जरूरत है। ये एक चेतावनी है डिवाइन की तरफ से, यूनिवर्स की तरफ से कि कोई लीगल इशू आपके पार्टनर की जिंदगी, आपके पार्टनर के कैरियर पर बहुत बुरा असर डाल सकता है। शायद इनकी फैमिली और इनका सब कुछ तबाह हो जाएगा। तो वो चीज मुझे यहाँ पर दिख रही है कि आपके पार्टनर की जो हरकतें हैं उसकी वजह से शायद इनका लाइफ, फ्यूचर सब कुछ तबाह हो जाएगा। और एक एक्सीडेंट यहाँ पर दिखाई दे रहा है जो बता रहा है कि आपके पार्टनर को अभी भी वक्त रहते अपनी चीजों को सही कर लेना चाहिए। कोई चीटिंग कर सकता है जिससे आपके पार्टनर की स्थितियां जो है वो खराब हो सकती है, या फिर इनको अ, पैरों से रिलेटेड कुछ ऐसी प्रॉब्लम्स हो सकती है जिससे शायद इनका आगे का फ्यूचर जो है वो सही नहीं रहने वाला। इनको मोहताज होना पड़ सकता है किसी के। आ, होता है ना कि इनकी स्थिति ऐसी करके पटक दी जाएगी कि शायद इनको अपने पैरों पर चलना भी बहुत मुश्किल हो जाएगा, इनकी लाइफ ऐसी हो जाएगी। कहते हैं ना, धोखे का जो एक कर्मा होता है वो धोखा ही होता है। जैसा इन्होंने धोखा आपको दिया है, इनके साथ में भी कोई धोखा करेगा और ऐसी सिचुएशन इनकी आने वाली है कि अपने पैरों पर नहीं खड़े हो पाएंगे। इनको ये चीज समझ लेने की जरूरत है कि इन्होंने आपके साथ में गलत किया है और डिवाइन यहाँ पर आपके साथ में जस्टिस करेगा। अभी भी वक्त है, आपके पार्टनर को तौबा कर लेनी चाहिए। आपके पार्टनर को यहाँ पर आपके साथ में न्याय करना होगा, क्योंकि यूनिवर्स डिवाइन का फैसला है और डिवाइन के फैसले के अगेंस्ट जाने की जिसने कोशिश करी है, कुदरत के फैसले के अगेंस्ट जाने की जिसने कोशिश करी है, उसको बहुत कुछ भुगतना पड़ता है। उसकी जिंदगी दाव पर लग जाती है, उसका सब कुछ बिक जाता है, उसके घर परिवार बर्बाद हो जाते हैं अगर हम यूनिवर्स कुदरत के अगेंस्ट जाने की कोशिश करेंगे। और आपके पार्टनर ने कुदरत के अगेंस्ट जाने की कोशिश करी, आपके सच्चे प्यार को नहीं समझा, आपकी सच्ची भावनाओं को नहीं समझा, आपने उस इंसान के लिए अपना सब कुछ दाव पर लगाया था। आप चाहते तो अपने फ्यूचर को बना सकते थे, आप चाहते तो अपनी अच्छी लाइफ को जी सकते थे, पर आपने इस पार्टनर के लिए शायद अपना सब कुछ कुर्बान कर दिया। एक रेपुटेशन, एक इमेज, एक अच्छी लाइफ आपका इंतजार कर रही थी, एक सक्सेसफुल आप बन सकते थे, लेकिन शायद कहते हैं ना कि सच्चा प्यार जो होता है, जो एक लाइफ पार्टनर जो होता है, वो जीवन भर जो है कहीं ना कहीं हाथ थाम के चलता है। तो मेरे व्यूवर्स, आपके अंदर वो सच्चाई थी, आपके अंदर वो चीज मुझे दिख रही है कि आपने अपने पार्टनर को सच्चे तहे दिल से चाहा था, कभी उसका बुरा नहीं चाहा। हाँ, लेकिन आपके पार्टनर ने आपके साथ में गद्दारी करी है। आपके पार्टनर जो है आपके प्यार के लायक नहीं है। आप ये सब चीज डिजर्व करते ही नहीं हो। जो आपके पार्टनर ने आपको दिया है वो आप डिजर्व करते ही नहीं हो। आप कई कुछ गुना ज्यादा डिजर्व करते हो। आपको इससे अच्छा पार्टनर मिल सकता था, आपकी जिंदगी में इससे अच्छा इंसान आ सकता था, लेकिन आपने सच्चे प्यार को, जिस इंसान का हाथ थामा था जीवन भर उसका साथ निभाने के चक्कर में अपनी अच्छी आने वाली अपॉर्चुनिटी, अच्छे पर्सन जो आपकी लाइफ में अट्रैक्ट हो रहे थे, बहुत अच्छे अच्छे रिश्ते आपके बन रहे थे, बहुत अच्छे रिलेशन आपके दूसरों के साथ में जुड़ते चले गए। भगवान ने, ईश्वर ने आपकी जिंदगी में कुछ ऐसे पल लाए थे जहां कोई आपकी पूरी जिंदगी खुशियों से भर सकता था, जहां कोई आपके लिए पूरा मतलब होता ना कि खुशियां ही खुशियां, पैसा ही पैसा आपके सामने पटका गया था, लेकिन आप अंधे हो चुके थे इस पार्टनर के प्यार में। आप अपने सच्चे प्यार को पाने की चाहत में ऐसे हो चुके थे कि इसकी गलतियां आपको नहीं दिखी, इसकी कमजोरियों को आपने इग्नोर कर दिया, कंधे से कंधा मिलाकर आप चले। लेकिन आपको क्या मिला इस इंसान से? क्या मिला? धिक्कार मिला, झूठ मिला, धोखा मिला, फरेब मिला। तो ये इंसान आज उस कर्मा को भुगतेगा क्योंकि इसने आपके सच्चे प्यार का मजाक बनाया है। आप चाहते तो अपनी जिंदगी में एंजॉय कर सकते थे, आप चाहते तो अपनी जिंदगी को खुशियों से भर सकते थे, किसी दूसरे का हाथ थाम सकते थे, लेकिन शायद आपने रिश्ता निभाने की एक जिद पकड़ ली थी, एक रिलेशन में रहने की जिद पकड़ लेती थी। आपके लिए बहुत ऑप्शन थे, आपकी जिंदगी में बहुत सारी चीजें आई थी, लेकिन आपको लगा कि नहीं, मेरा जीवन साथी जो है मेरा आगे तक का सहारा है, मुझे किसी के साथ दगा नहीं करना है, और इस सोच को लेकर आप आगे बढ़ रहे थे। लेकिन आपको नहीं पता था कि जिसके लिए आप अपनी प्यार की कुर्बानी दे रहे हो, जिसके लिए आप अपने जीवन दाव पे लगा रहे हो, वही इंसान आपकी जिंदगी में ग्रहण बन जाएगा, वही इंसान आपको जलील कर देगा। अब मुझे ऐसा लग रहा है कि आपको अपने पार्टनर की हरकतों से कोई फर्क नहीं पड़ता है।
आप में से कुछ लोगों ने अपने डिसीजन ले लिए हैं, शायद आप इस इंसान को काफी मौके दे चुके हो, काफी टाइम दे चुके हो कि सुधर जाएगा सुधर जाएगा, पर शायद इसने चीजों को सही नहीं करा है। अब आप यहाँ पर अपनी दुनिया अलग बसाना चाहते हो। अब आप अपने लाइफ में कुछ लोगों को इन्वॉल्व करते हुए दिख रहे हो। हो सकता है कि आपके लाइफ में कोई नया पर्सन आने वाला है, या फिर आपने अब अपनी खोज शुरू कर दी है कि आपको इस इंसान के साथ में नहीं रहना है। आपने ये ठान लिया है कि ये इंसान आपके लायक नहीं है, आप इस इंसान को डिजर्व नहीं करते हो। आपने ये मान लिया कि ये इंसान जो है आपको डिजर्व नहीं करता है और आप ये मान चुके हो कि ये इंसान जो है आपके लायक है ही नहीं। इसके साथ में जीना आपकी बेइज्जती होगी, इसके साथ में रहना आपके लाइफ के लिए बहुत बुरा एक अभिशाप होगा। तो यहाँ पर मुझे ऐसा लग रहा है कि कोई लीगल इशू होने वाला है आप लोगों के बीच में, बहुत ज्यादा कोर्ट केस वाला मामला सामने निकल के आने वाला है। आप रिस्क लेने को तैयार हो। अब यहाँ पर आप बिना बताए, आप में से कुछ लोग जो हैं बिना बताए अपने पार्टनर को छोड़ दोगे, डिवोर्स वाली सिचुएशन दिखाई दे रही है। कुछ लोगों का सिचुएशन ऐसा है कि आप जो है आउट ऑफ इंडिया जा सकते हो। हो सकता है कि आप इस इंसान को बिना बताए इसकी जिंदगी से गायब हो जाओ, या फिर आपकी लाइफ जो है ऐसे सिचुएशन आप क्रिएट कर दो कि ये इंसान खुद आपको छोड़ देगा। और हंड्रेड परसेंट ये चीजें यहाँ पर दिख रही है कि आप अपने आप में बदलाव लाने की कोशिश कर रहे हो, खुशियों को ढूंढना चाहते हो, घुट घुट के जीना आप नहीं चाहते हो, क्योंकि इस इंसान ने आपकी वैल्यू कभी नहीं करी है। इस इंसान ने आपको वो सुख नहीं दिया जो देना चाहिए था, आपको ना मान सम्मान दिया, ना रिस्पेक्ट दी, ना आपके लिए कुछ किया है। तो यहाँ पर आपका दिल इस इंसान से भर चुका है। आप इसकी गलतियों को माफ करते रहे, आप इसके सारी चीजों को, आपको पता था कि इस इंसान ने पहले भी आपके सामने, आपकी आंखों के सामने गलत रिलेशनशिप में कहीं ना कहीं इन्वॉल्व हुआ। आपको पता था कि इसका रिश्ता जो है गलत चीजों में ये इंसान बहुत है, फ्लर्टिंग नेचर का इंसान है, और अब आप इसके फ्लर्टिंग नेचर से बहुत परेशान हो चुके हो। अब आप इसके फ्लर्टिंग नेचर को देखना नहीं चाहते हो। शायद आपके दिल पर लग गई है ये बात, क्योंकि बार बार गलतियां माफ नहीं होती है। गलती एक बार माफ होती है, गलती बार बार नहीं माफ होती है। फितरत थी आपके पार्टनर की जो वो आपको चीट कर गया। पहले भी इसने आपके साथ में एक बार धोखा किया है, पहले भी इसने किसी और के साथ में रिलेशन रखे, किसी और के साथ में रिलेशन को बनाया है। अब तो ऐसा लग रहा है कि ये इंसान जो है लस्टी हो गया है, इस इंसान की लस्ट है जो ये थर्ड पार्टी की तरफ गया। फिजिकली इसका इन्वॉल्वमेंट दिख रहा है, फिजिकली इसने उस रिलेशनशिप में बहुत एफर्ट्स लगाए हैं और इसकी अपनी नीड थी, इसकी अपनी जरूरतें थी, थर्ड पार्टी की भी अपनी नीड थी, थर्ड पार्टी की भी अपनी जरूरतें थी। यहाँ पर दोनों की तरफ से जो रिलेशनशिप था अपनी नीडों को लेकर था, लेकिन आप तो निस्वार्थ इस रिश्ते में जुड़े हुए थे, उसका परिवार लेकर चल रहे थे, उसके बच्चों की ज़िम्मेदारी लेकर चल रहे थे, लेकिन शायद यहाँ पर यूनिवर्स जो है, डिवाइन जो है, आपको बताना चाह रही है कि आपको अपने हिस्से की खुशी के लिए लड़ना होगा, आपको अपने हिस्से का जो भी जस्टिस है वो अब ग्रहण करना होगा, लेना पड़ेगा। अगर आप फिर माफ कर दोगे या आप फिर यहाँ पर माफी देते हो तो ऐसा सिचुएशन आपकी खड़ी हो जाएगी कि शायद दोबारा आपको मौका नहीं मिल पाएगा। तो ये मुझे ऐसा लग रहा है काफी लोग यहाँ पर एक्शन लेते हुए दिख रहे हैं, क्योंकि अब वो अपने पार्टनर के साथ में आगे बढ़ना नहीं चाहते हैं। आप में से काफी लोगों की एनर्जी ऐसी दिख रही है। तो डियर ये समझ लीजिए कि इस रिश्ते में आपको अगर लगता है कि आपका पार्टनर सही है, देखिए मैं कोई, मैंने क्या कहा, यहाँ पर जो सिचुएशन निकली है और जिस तरह की सिचुएशन है कि आपका पार्टनर धोखेबाज है, फ्लर्ट करना उसकी आदत है, उसको सुधरने का आपने कई मौका दिया है। आप अगर ऐसा करते तो ये इंसान जो है पागल हो जाता, लेकिन जब इस इंसान ने आपके ऊपर बिजलियां गिराई, जब इस इंसान ने आपके साथ फ्लर्ट किया, इस इंसान ने आपके साथ में धोखा किया, तब इसके दिल पर कोई असर नहीं पड़ रहा है। इसको कहते हैं ना कि इंसान जो है बेगैरत हो जाता है। ये इंसान पूरी तरह से बेगैरत हो गया है। इस थर्ड पार्टी के साथ में इसने जो रिलेशन रखे हैं, जो रिलेशन बना के चल रहा है, ये दोनों जगह जो बैलेंस करने की जो इसने एक फितरत बना रखी थी, अब आप नहीं चाहते कि आपकी लाइफ में ये इंसान दोबारा आए। मुझे ऐसा लग रहा है कि आप में से काफी लोग इससे कट आउट करना चाहते हैं, इसको जिंदगी से निकाल के फेंकना चाहते हैं, क्योंकि वाकई में ये इंसान जो है बहुत ही शातिर है, इसने बहुत दिमाग लगाया है, बहुत कुछ करा आपके लिए, इसने आज तक कुछ नहीं करा है। आपको भी पता है कि इस इंसान ने आपके लिए कभी कुछ नहीं करा है और आपसे ज्यादा दूसरी तरफ इसने अपने एफर्ट्स लगाए हैं, दूसरी थर्ड पार्टी को खुश करने में लगा रहा। आपने जिस गरीबी से, जिस पल से अपने आप को निकाला है, इस इंसान ने उन चीजों को नहीं देखा कि आपने इसके कंधे से कंधा मिलाकर काम किया है। आज इस इंसान की नीयत आपके सामने है, ये आपका डिसीजन होगा कि इस इंसान को आपको अपनाना है या नहीं अपनाना है। सुधरने के काफी मौके आपने दिए हैं, लेकिन ये इंसान नहीं सुधरा। ये आपकी सोच पर डिपेंड करता है कि आप इसको और मौके देना चाहते हैं या नहीं देना चाहते हैं। बहुत फ्लर्टी पर्सन है, बहुत ज्यादा फ्लर्ट करने की आदत है। आपका प्यार इसे कभी नजर नहीं आया, आपकी वैल्यू इसे कभी नजर नहीं आई, लेकिन मुझे दिख रहा है कि यहाँ पर आपकी जिंदगी में एक बहुत ही अच्छा पर्सन आने वाला है जो आपकी जिंदगी, आपके देखिए जमाने का मत सोचिए कि जमाना क्या सोच रहा है, दुनिया क्या सोच रही है, यही सोच सोच के आपने अपनी पूरी जिंदगी इस इंसान के नाम कर दी। अब आपकी जिंदगी में कोई ऐसा पर्सन आने वाला है जो आपका जीवन साथी बनेगा, जो आपका हाथ थामेगा या फिर आपका कुछ ऐसा लक खुलने वाला है कि आप बाहर जाओगे, अब्रॉड जाओगे, है ना, बाहर के देश में जाओगे, कोई आपका हाथ जरूर थामने वाला है और आप इस पार्टनर को डिवोर्स देते हुए दिख रहे हो या फिर आप अपने डिवोर्स नहीं भी दे रहे हो तो आपका मुझे ऐसा लग रहा है कि इस इंसान से आप रिश्ता खुद ब खुद खत्म कर दोगे। इस आपने ये ठान लिया कि इसके मरने पर भी इसकी शक्ल नहीं देखनी है। ऐसी सिचुएशन में आप मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहे हो क्योंकि इस इंसान ने काम ही ऐसा किया है। आज भी आपकी वैल्यू को नहीं समझा जा रहा, आज भी आपकी कद्र नहीं करी जा रही, आप में हमेशा नुक्स में निकाला गया है, आपके अंदर कमियां ही ढूंढी है इस इंसान ने। ये नहीं कहा कि आपने अपना पूरा जीवन इस इंसान के लिए निछावर कर दिया, आपने अपना घर बार, आपने अपनी परिवार, सब कुछ इस इंसान के लिए निछावर किया और इस इंसान ने आपको क्या दिया? धिक्कार। इस इंसान ने आपको क्या दिया? धोखा। इस इंसान ने आपको क्या दिया? चीटिंग। आपकी आंखों में आंसू है और आप इस आंसू का हिसाब यूनिवर्स से मांगते हो, तभी यहाँ पर जस्टिस निकला है और न्यायकर्ता देवता जो है, न्यायकर्ता देवता यहाँ पर न्याय करके रहेंगे। सजा तो देखो मिलके रहेगी, यहाँ पर सजा जो है वो मिलेगी ही मिलेगी, ठीक है। वीडियो जो है अगर अच्छा लगा है, रेजोनेट करता है आपसे, तो प्लीज वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और डियर फर्स्ट टाइम चैनल पर आ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। अगर आपके रिश्ते में कोई थर्ड पार्टी रिलेशनशिप है, रिलेशनशिप दिखाई दे रहा है या फिर कोई थर्ड पार्टी इन्वॉल्व हो गई है, आपके ऊपर किसी तरह का कोई डार्क एनर्जी से ब्लैक मैजिक है, तो आप उसे रिमूव करा सकते हैं, अपने रिलेशनशिप को हील करा सकते हैं। और डियर यहाँ पर मैं कहूंगी पॉजिटिव थिंकिंग के साथ रहा कीजिए, है ना। कोई सा भी वीडियो देखने से पहले पहले ये देखा कीजिए कि क्या वो वीडियो आपसे रिलेटेड करता है, क्या आपको वो देखना चाहिए। आपके एनिमीज नहीं है फिर भी आप देख रहे हैं कि भैया आपके एनिमीज आपके बारे में क्या सोच रहे हैं, है ना। आपकी जिंदगी में अगर कोई ऐसा वाक्या हो रहा है कि आपको लगता है कि नहीं यार मेरी जिंदगी में कोई चीटर है, तो फिर आप उस हिसाब से देखिए। हर एक वीडियो को उठाकर मत देख लिया करो, चाहे मेरा वीडियो हो या कोई सा भी वीडियो हो, वीडियो वो देखना चाहिए जो आपको ऐसा लगे कि नहीं यार ये वीडियो जो है मेरे लायक है, मुझे देखना चाहिए, है ना। कई लोग क्या होता है बहुत नेगेटिव वीडियोस देख लेते हैं और फिर दिमाग में वही गंदगी को बसा लेते हैं और फिर बाद में मुझे मैसेज करते हैं कि मैडम हमने वो वीडियो देखा था, उसमें तो ये बताया गया कि भाई आपके हेटर जो हैं आपको मारना चाह रहे हैं या आपके साथ में बुरा होने वाला है, आपकी लाइफ में प्रॉब्लम्स आने वाली है। तो यार पहले पूरी सिचुएशन को जानो, है ना। हर बात हर किसी से रेजोनेट नहीं करती है ये, क्योंकि हम लोग जो रीडिंग करते हैं ये एक जनरल रीडिंग होता है, ठीक है। कार्ड से पॉसिबिलिटी बताते हैं, असली डेस्टिनेशन डिवाइन को पता है। तो आपसे जो रेजोनेट करे ना, चाहे मेरा वीडियो देखो किसी का भी देखो, तो क्या है जो आपसे रेजोनेट करे उसे उठा लो, बाकी को दूसरों के लिए छोड़ दो, ओके, ठीक है। फर्स्ट टाइम चैनल पर आ रहे हो तो यार कर देना लाइक, ओके, सब्सक्राइब। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे।